हेलो गाइज वेलकम बेक टू माय चैनल रेलू की रसोई जैसा कि आप सबने हमारी पुरानी वीडियो में देखा हम लोग अलीगड का स्ट्रीट फूट कवर कर रहे हैं और स्ट्रीट फूट के बात हो और समूसी की बात ना हो ऐसा तो पॉसिबल ही नहीं है क्योंकि स्ट्री पूसंद होता है तो इसलिए आज हम लोग आई है मोनिका स्वीट सेंटर जहां का समूसा बहुत ही फेमस है नॉर्मल आप लोगों ने जो समूसा खाया है वो चट्मी के साथ या साथ की आजाता है लेकिन यहां पर जो समूसा आपको मिलेगा वह रायते के साथ मिलेगा है समूसा बिल्कुल य Clinton तो यहां पर जो समूसा है वो नायते के साथ मिलता है और इसका टेसटर बहुत ही अच्छा होता है बहुती टेस्ती होता है को बीपरसन यहां पर अगर थान याकीन रियुद दीन वानियोंसे चेले विद्सरीर मोनिका सुट सेंटर नमस्ता बेटा बहुत बढ़े हों हाँ और आप बताए जा नोंबर सेवेंटिन है यह पहले साक्षर करें यह पहले सी यह ना बैटा हाँ बेटा है कि बारह रुपेगा जी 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 एक रुपेगा एक रुपेगा मेन जो चीजे उसके अंदर भी आज है उसके बाद जितने भी मौसमी सबजी यह वगरा होती है ना उनका सब कर जूस होता है और हां बेटे मेरे नजरमा कोई आता है नहीं जो है ऐसा बनाता होगा पर जी देखे जी जी कि इतनी ने कुल जाती है तो हुआ जुआ जाता है जब जाए जह लोगत साम को साठेशा बेशा अब सब मिठाईया मिलती है कोल्डिंस नम्कीन नहीं कर चोड़ी वगरा यह खसता है संमूसी के साहत, आपको यहां पर cold drinks भी मिल चाहेंगी, नमकीन भी मिलेगा, खस्था है जैसे किि आप यहां पर देख सकते हैं नमक पारे भी हैं और साथ ही-साथ यहां पर काफी सारी मिठाईय भी हैं तो मैं अभी कि यहां पर बहुत सारी मिठाइए हैं आप यहां से मिठाई भी ले सकते हैं कि लॉक्टाउन की बार कुछ परक पड़ा है ना जी आप कोई भरक ना पड़ा सब जूट बोलते हैं फूर सेल साही है कि अब इस समय जो है मेरे पास जो है तीसरी पीड़ी आती है जो एटी बन में एटी में जो बच्चे ग्रिजेशन कर गए ना वो भी आप कब से आते हैं यहां पर समूसे खाने के लिए 2001 से आते हैं और अभी भी टेस्ट सेम है कैसे लग भी आपको टेस्ट में तो देखा आपने की लोग समूसा खाने के लिए आज भी सिर्फ यहीं पर आते हैं कि अब मेरा बेटा रंजन और मेरा नाति संसकार संसकार भारतवाज यह दोनों मेरा पूरा सायोब करते हैं और बेटे की सामने यह सब्दी है संड़ को क्लोज रखते हैं मोनिका डेली नुट्स तो वो थोड़ी देर के लिए खाना वाना खाने चला गया नहीं दो वो सम्मिल जुल कहीं कर पाते हैं एक तो सुवेर से शह साड़े शह वज़े से लेकर रात तो दगवर जाते हैं कि आप दिखाने वाले जी यह यह चीज़ देखिए आप यह देखिए यह बरकुर नीटन क्लीन मसाला बनके यह रखा हुआ है यह जी और यह सब्जियों का जूस है और यह पेस्ट दही प्याज का पेस्ट है कितना साब सुतरा एकदम नीटन क्लीन कहीं कोई दाग भी नह मतलब गिराकों के लिए अच्छा मतलब संदेश जाय चीज अच्छी जाय साब सुतरी रहे है क्वालेटी है हाँ यहाँ पर मोनिका स्वीट सेंटर की मिठाईयां और समूसे बनाए जाते हैं और जैसा कि आप देख सकते हैं कि इस टाइम पर भी गर्मा गरम समूसे बनाए जाते हैं एक बैच खतम होने के बाद तुरंथ यह दूसरा बैच तयार किया जाता है ताकि कस्टमर को गर्मा गरम समूसे मिल सकें समूसा तो आप कहीं भी खा सकते हैं लेकिन यहाँ के समूसे में जो टेस्ट है वो आपको कहीं और नहीं मिलेगा सबी मसाले जो हैं एकदम वाली हूँ समोसे जैसे कि अंकल ने बताया कि यहाँ पर 12 रुपे का एक समोसा मिलता है और कोई यहाँ आकर सिर्फ एक समोसा खाई ऐसा तो बिल्कुल पॉसिबल नहीं है तो यहाँ पर हमारा समोसा आ चुका है और अब मैं इसे टेस्ट करने वाली हूँ जब मैं 6th क्लास में थी तब से मैं यहाँ पर समोसा खाने के लिए आती हूँ और इसका टेस्ट जो है वो आज भी बिल्कुल वैसा ही है जैसे उस टाइम पर हुआ करता था बहुत ही जादा टेस्टी तो यहाँ पर मैं एक समोसा फिनिश कर चुकी हूँ और यह मेरा 2nd समोसा है अगर आप अलीगर्ण में रहते हैं और अभी तक आपने मोनिका स्वीट सेंटर का समोसा नहीं खाया है तो एक बार आप यहाँ पर जरूर आईए एक बार यहाँ का समोसा जरूर टेस्ट कीजिए बहुत ही टेस्टी है अगर ची किसी को आना हो तो एड्रेस क्या रहे जी इसके लिए सब सब बढ़िया मोनिका स्वीट सेंटर गांदी नगर अलीगर निकट वार्षने मंदिर और एसवी डिगरी कॉलेज़ यह है मोनिका स्वीट सेंटर और एड्रेस जैसे की अंकल बता चुके है वाशने मंदिर के पास में या फिर वाशने डिगरी कॉलेज़ के पास में तो आप लोग एक बार यहाँ पर जरूर आईएगा और अगर आपको मेरा यह वीडियो पसंद आये हैं तो इसे लाइक और शेयर जरूर कीज़ेगा और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब जरूर कीज़ेगा